अगर आप लोग कर रहे हैं NTA UGC NET की तैयारी तो Unacademy आप लोगों के लेके आए एक टाइम टेबल। ये जो टाइम टेबल है 10 जनवरी से लेके 18 जनवरी तक का टाइम टेबल है, जिसके अंदर बताया गया है कि Unacademy का कौन सा टॉप एजुकेटर कौन सा सब्जेक्ट कौन से दिन पे पढ़ाने वाला है। तो आप लोग इस हिसाब से अपनी UGC NET की जो तैयारियां हैं उसे आगे बढ़ा सकते हैं। Unacademy ने इसी के साथ अपना एक नया प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है आइकॉनिक। जैसे आपने सुना होगा Unacademy प्लस के बारे में, उसी तरह से अब आया एक Unacademy आइकॉनिक, जो कि पर्सनलाइज्ड कोचिंग के ऊपर बिलीव करता है, जो बच्चे की पर्सनलाइज्ड नीड्स होती हैं उन्हें फुलफिल करने पे जोर देता है। जिस तरह से आपके पास पहले प्लस था सब्सक्रिप्शन, उसके अंदर आपको 4 चीजें मिलती थी, अब आइकॉनिक के अंदर आपको और सारी चीजें भी इसके साथ जुड़ गई हैं जो आपकी पढ़ाई के लिए आपको और बेनिफिशियल करा पाएगी। इसके लिए आपको जाना होगा Unacademy के ऐप पर और आपको देखना होगा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को। आखिर में जाते जाते Unacademy जो है वो कॉम्बैट लेके आई है for the NTA UGC NET examination. ये एक ऑल इंडिया का नेशनल लेवल का कॉम्पिटिशन होगा जिसमें एक all India live leader board भी आपको देखने को मिलेगा, जहां पर आपको 60 मिनट तक का टाइम मिलेगा इस एग्जाम को देने के लिए और आप जान सकते हैं कि आपकी क्या रैंक बनती है Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, जहां पर सबसे ज्यादा NTA UGC NET के बच्चे पढ़ते हैं। तो इसका जो एग्जाम है ये आपका 17 जनवरी को होना है, 11 बजे होना है। इसके लिए आपको करना होगा रजिस्टर। रजिस्टर करने के लिए आपको कोड यूज करना पड़ेगा SOL10। ध्यान रखिएगा कोड है SOL10। इसके बिना आप लोग Unacademy Combat को अनलॉक नहीं कर पाएंगे। जो बच्चे रैंक 1 से रैंक 50 तक लाएंगे उनको मिलने वाला है Unacademy की तरफ से बेहतरीन वाउचर्स अमेजोन के। तो जल्दी कीजिए, जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you very much. Hello दोस्तों, this is Sachin Bansal from SOL updates और आज हम लोग बात करने वाले हैं लाइब्रेरी के सर्टिफिकेट कोर्स की जो ignou कराता है। लाइब्रेरी का एक सर्टिफिकेट कोर्स होता है जिसके बेस पे आपको लाइब्रेरी के अंदर सरकारी और प्राइवेट नौकरियां मिल सकती हैं, कॉलेजों के अंदर और स्कूल के अंदर। तो ये सर्टिफिकेट कोर्स जो है ignou का, ये आप कब कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, कितनी फीस लगती है, इन सब चीजों के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो भाई जो लाइब्रेरी का सर्टिफिकेट कोर्स होता है, इस सर्टिफिकेट कोर्स का नाम होता है clis, CLIS, यानी कि certificate programme in library and information sciences. Okay जी, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपको 12वीं पास होने चाहिए आप, ठीक है जी। ग्रेजुएशन की कोई नीड नहीं है। आप लोग अगर ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो उसके साथ साथ भी इस कोर्स को परस्यू कर सकते हैं, चाहे फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड में हो, थर्ड में हो, नो, कोई फर्क नहीं पड़ता। या तो आपने 12th पास की हो या फिर आपने ignou से बीपीपी का कोर्स किया हुआ हो, ठीक है ना। बीपीपी का कोर्स क्या होता है मैं कभी बाद में बताऊंगा, आपने किया होगा तो आपको पता ही होगा ऑलरेडी, ठीक है ना। ये 12th के बेसिस पे होता है, जिस बच्चा 12th नहीं कर पाता तो वो ये कोर्स करके आगे अपनी ग्रेजुएशन को परस्यू कर सकता है। ओके जी, अब इस कोर्स के लिए मिनिमम टाइम कितना चाहिए, यानी कि 6 महीने में आप इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हो और आप चाहो तो इसे 2 साल तक लटका भी सकते हो। यानी बीच में सपोज आप पेपर नहीं दे पाए, आपके पेपर किसी और के साथ क्लैश हो गया, आपको कहीं जाना पड़ गया, शादी हो गई, कुछ भी हुआ, तो आप 2 साल तक इस कोर्स को लटका सकते हो और 2 साल तक इस डिग्री को कंप्लीट कर सकते हो। डिग्री नहीं, सर्टिफिकेट कहूंगा मैं इसे, राइट। इस कोर्स की फीस कितनी है? 2000 रुपये।
एक बार वन टाइम 2000 रुपये आपको पे करने हैं। कोई मिनिमम एज नहीं है, कोई मैक्सिमम एज नहीं है। ignou की तरफ से बुढ़ापे में भी कर सकते हो, बचपन में भी कर सकते हो, बस 12th पास आप होने चाहिए। आगे देखते हैं, आपको इस सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर टोटल 4 सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और ये हैं वो 4 सब्जेक्ट और उनके कोड। ठीक है जी। तो libraries as an introduction, document processing and organisation, information sources and service and ICT in library. तो भाई बहुत सारी जॉब्स निकलती हैं। एक्चुअली क्या होता है, बहुत कम लोग लाइब्रेरियन की जॉब के लिए भरते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि लाइब्रेरी के लिए करना क्या है। तो इसमें जॉब्स काफ़ी सारी आपकी बच जाती है। तो आप लोग चाहें तो लाइब्रेरी को अपने करियर पाथ के रूप में आप चूज कर सकते हैं। आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मेरे से पूछ सकते हैं। ये जो ignou का जो इसका आपका एडमिशन है वो आपका जुलाई सेशन में भी होता है और दिसंबर जनवरी सेशन में भी होता है, तो आप कभी भी ले सकते हैं। कोई एंट्रेंस एग्जाम की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्ट एडमिशन इसमें आपको मिल जाता है। इसके प्रोस्पेक्टस की जो डिटेल है वो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लेना और डिटेल में इस कोर्स के बारे में पढ़ लेना। अगर आप लोग चाहते हो मैं लाइब्रेरी से रिलेटेड, लाइब्रेरियन बनने से रिलेटेड और भी वीडियोस डालूं और डिटेल वीडियो डालूं जिसमें मैं ये भी बताऊं कि भाई जॉब्स कैसे मिल सकती हैं आपको और कौन कौन से कोर्स हैं जो आपको मजबूत कर सकते हैं ग्रेजुएशन के साथ, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, क्योंकि जब तक आप बताएंगे नहीं तो पता चलेगा नहीं। ठीक है जी। तो वीडियो को कर दीजिए फिलहाल लाइक अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो, और चैनल को कर दीजिए subscribe. So again thank you very much for watching this video. This was Sachin Bansal signing off.